इन दिनों जहां फहमान खान और सुंबुल तौकीर खान के बीच कंट्रोवर्सी चल रही है, विवाद चल रहा है, वहीं दूसरी ओर Ayesha singh और Aishwarya sharma के बीच का जो एक कंट्रोवर्सी है वो भी इन दिनों बड़े ही ज़ोरों शोरों से चल रही है, ज़ोरों शोरों से विवाद चल रहा है। देखिए, अभी हाल ही में कुछ दिन पहले Ayesha singh Ghum hai n kisi ke pyaar me की Sai Joshi ने इंटरव्यू दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि उनके ठीक रिलेशनशिप्स हैं और जितने भी उनके को स्टार्स हैं, जबकि उनसे जब Aishwarya sharma को लेकर स्पेसिफिकली पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मेरे सबके साथ अच्छे संबंध रहे हैं सेट पर और कोई बहुत अच्छा फ्रेंड रहा है और कोई एक को स्टार रहा है। तो उन्होंने ऐसा एज सच ऐश्वर्या पर कुछ खास तो नहीं बोला था, लेकिन उन्होंने बस इतना बोला था कि मेरे कॉर्डियल रिलेशनशिप्स थे सेट पर जितने भी मेरे को स्टार्स थे। वहीं दूसरी तरफ Aishwarya sharma ने भी यही कहा था कि नहीं, उनके आयशा के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से जेल करती हैं आयशा के साथ। जब वो खतरों के खिलाड़ी में जाने वाली थी, मतलब केप टाउन की उड़ान भरने वाली थी और उड़ान से कुछ समय पहले उन्होंने अपना ये बयान दिया था। लेकिन अब Ghum hai n kisi ke pyaar me कि भवानी ने कुछ ऐसा बयान दिया है जिसके बाद भवानी यानी कि किशोरी शहाणे ने कुछ ऐसा बयान दिया है जिसके बाद दोनों के बीच यानी Ayesha singh और Aishwarya sharma के बीच के रिश्ते को लेकर एक बार फिर सवाल खड़े होने लगे हैं। दरअसल बहुत दिनों से दोनों के बीच के विवाद की खबरें चल रही हैं। ऐसा चल रहा है कि दोनों के बीच सेट पर कुछ भी ठीक नहीं था, दोनों एक दूसरे से बातें भी नहीं करते थे, बात भी नहीं किया करती थी और सिर्फ और सिर्फ एक प्रोफेशनल रिश्ता था। आते थे, शूट करते थे और अपना काम करके निकल जाती थी दोनों की दोनों लड़कियां। आपस में कोई इंटरेक्शन नहीं था दोनों का, कोई कुछ नहीं था। हालांकि कभी भी इंटरव्यू में तो ये लोग एक्सेप्ट नहीं करे इस बात को, कभी भी दोनों की तरफ से ऐसा कुछ नहीं बयान दिया गया। हालांकि कुछ टाइम पहले तक तो दोनों साथ में भी इंटरव्यू देते थे, तब भी बहुत ही ऐसा लगता था कि दोनों के बीच सब कुछ ठीक है, सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। लेकिन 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 ऐसा नहीं था और इस बात का खुलासा किया है किशोरी शहाणे ने। जी हाँ, बिग बॉस मराठी फेम यानी कि बिग बॉस मराठी सीज़न में जो कंटेस्टेंट रह चुकी हैं किशोरी शहाणे, उन्होंने बयान दिया है और उनके बयान के बाद अब सब कुछ काफ़ी क्लियर हो चुका है। उन्होंने बड़ा खुलासा करते हुए बताया है कि आयशा और ऐश्वर्या दोनों एक दूसरे से बात नहीं करते थे, वो आते थे, अपने सीन्स करते थे, बहुत ही अच्छे प्रोफेशनल एक्टर्स हैं दोनों की दोनों, दोनों की तारीफ़ की है। उन्होंने कहा है कि दोनों ने बहुत अच्छी प्रोफेशनल्स हैं। और देखिए, उनसे जब दोनों को लेकर सवाल किया गया था तो उन्होंने कहा था कि जो Ayesha singh हैं वो उन्होंने जब दोनों के रिलेशनशिप को लेकर, दोनों के बीच के विवाद को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके सबके साथ ही अच्छे संबंध हों, सेट पर जितने भी को स्टार्स हैं सबके साथ आपके अच्छे रिश्ते हों, सबके साथ आपके एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ते हों, ऐसा ज़रूरी नहीं है। कुछ लोग आते हैं, ज़रूरी नहीं आपको जिनसे प्रॉब्लम हो आप उनके बारे में कुछ भला बुरा ही बोलें। आप एक नॉर्मल तरीके से आप भी रह सकते हैं और आप प्रोफेशनली भी एक्टिंग कर सकते हैं, जैसे ही लाइट, कैमरा और एक्शन होता है। तो देखिए, उन्होंने साफ तौर पर ये कह दिया, उन्होंने साफ तौर पर इस बात का खुलासा कर दिया कि दोनों आयशा और ऐश्वर्या बस आते थे, अपना सीन्स अगर उनके साथ में होते थे तो वो परफॉर्म करते थे और वो निकल जाते थे। मतलब वो ज़्यादा एक दूसरे से इंटरेक्शंस करते नहीं थे और दोनों को एक दूसरे से कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो थी, ऐसा किशोरी जी ने कह दिया है। तो देखिए, अब अगर उन्होंने ऐसा कुछ कहा है तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो होगा, क्योंकि बिना चिंगारी के तो आग लगती नहीं है। तो आग अगर लगी है तो कहीं ना कहीं चिंगारी तो ज़रूर थी। आपका क्या कहना है इस पूरे मामले पर, आप इस पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में हमें लिखकर ज़रूर बताएं। साथ ही साथ एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए आप सब्सक्राइब करें Journalist Himanshu Soni.